कालपी में वीरांगना रानी लश्मिबाई की प्रतिमा इस्थल का जिलादिकारी जालोन ने औचक निरिक्षिन किया जहां वो महारानी लश्मिबाई की प्रतिमा को बुंदेल खंड के प्रिविश द्वार में जल्ग इस्थापिट कराने को लेकर गंभी नजर आई जालोन जिलादिकारी प्रियंका निरंजन ने कालपी की एतिहा सिक्ता को मद्दे नजर रखकर विरांगना महारानी लश्मिबाई की प्रतिमा को बुंदेल खंड के प्रवेश द्वार में जल्द स्थापिट कराने के लिए गंभीरता दिखाई डियम का काफिला यमुना नदी के सेतु के किनारे प्रस्तावे तस्थल पर पहुचा मौके पर मौजूद उपजिलादिकारी जैंदर कुमार ने चैनित भूमी को दिखाते हुए बताया कि जमीन का समतली करण का कारे हो गया है अब दो-तीन फीट की उचाई के फाउंडेशन की मिट्टी भराई का कारे शेश रह गया है नगर पालिका के अधिशासी अधिकारी सुशील कुमार दोहरे तथा पालिका अध्यक्ष प्रतिनिधी जगजीवन अहिरवार ने कहा कि जल्द ही जहासी की महरानी लक्ष्मिबाई की प्रतिमा की स्थापना का कारे पूरा करके सुन्दरी करण करा लिया जाएगा इसके लिए जिलादिकारी ने हाईवे अथोर्टी और पालिका के अधिकारीयों को जरूरी निर्देश दिये इस्थानिय नगर आगमन के मौके पर दुर्गा मंदिर चौराहे के समीब कई नागरिकों ने यमुना नदी पुलो के दोनों सड़कों के बीच में बस स्टॉप के निर्मार की बात कही डियम प्रियंका निरंजन ने मौके पर इस्थल को देख कर कहा कि फोर लेन सड़क किनारे बस स्टॉप होने से सड़क दुर्गटनाओं की आशंका बनी रहेगी इसलिए कोई नई भूमी पर बस स्टॉप का निर्मार कराया जाए इसके लिए डियम ने उपजलादिकारी जैंद्र कुमार तथा पालिका के अधिकारियों को बस स्टॉप के निर्मार के लिए नए इस्थान पर जमीन तलाशने के निर्देश दे दिये हैं जालौन से दिवेश कुमार सुनकार की रिपोर्ट अगर आपको लगता है क्या आपके वच्चे की प्रोग्रेस रुख गई है बच्चों को पर्षनल अटेंशन और सुरक्षा की जरुरत है और आपको अपने एरिया में अच्छे स्कूल नहीं मिल रहे तो अब आप बच्चों की जिम्मेदारी छोड़ दीजे हम पर जी हाँ क्योंकि यहाँ अनुभवी सिक्षकों द्वारा बच्चों को उच्ची सिक्षा के साथ निखारते हैं उनकी पर्षनल्टी को इस्कूल में वर्चूल और वीडियो लर्निंग के साथ प्रैक्टिकल लर्निंग की समस्ति सुविधाएं उपलब्ध हैं बच्चों के उच्जल भविस्थी के लिए जल्द एडमिशन कराएं अकेडमिक हाइट्स स्कूल सलाशर धाम कॉलोनी नियर ब्लोग ऑफिस विहाइंड होटेल सिप पैलेस मोरानिपूर